आज हम बनाएंगे बेकरी वाले biscuit, लेकिन ये जो biscuit है वो bakery ke biscuit से कहीं ज़्यादा अच्छे होंगे क्योंकि हम इसको घर पे होम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाएंगे। अगर आपने एक बार ये biscuit टेस्ट कर लिए तो आप कभी फिर बेकरी से biscuit नहीं खरीदेंगे क्योंकि ये इतने अच्छे होते हैं। इनको बनाना भी बहुत आसान है, बहुत कम इंग्रेडिएंट में बन जाते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बोल में हम डालेंगे आधा कप घी। आप चाहें तो घी की जगह आधा कप बटर भी ले सकते हैं, लेकिन बटर या घी जो भी ले आपको बस एक बात का ध्यान रखना है, घी और बटर दोनों ही हल्के से जमे हुए होने चाहिए, उनको बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में नहीं लेना है। अब हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप पाउडर शुगर और घी और शुगर को अच्छे से फेंटेंगे जिससे ये क्रीम जैसा बन जाएगा। अगर आप लिक्विड घी या बटर लेंगे तो उससे क्रीम नहीं बनेगी, इसलिए आपको आप हल्का ठंडा घी या बटर लेना है। बहुत ज़्यादा जमा हुआ भी नहीं लेना, नहीं तो क्रीम वैसे भी बनेगी। तो इसको हम एक मिनट तक अच्छे से फेंटेंगे, बिल्कुल वाइट वाइट क्रीम जैसा हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल क्रीम जैसा हो गया है। इस पूरी रेसिपी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यही है कि आपको इसको बहुत अच्छे से फेंटना है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप भर के मैदा। आप चाहे तो मैदे की जगह गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसको अच्छे से छान के यूज़ में लेना है ताकि biscuit एकदम फ्लफ़ी बने और कोई गांठें नहीं हो उनमें। इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और सिर्फ एक पिंच बेकिंग सोडा। आप बेकिंग सोडे को चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ बेकिंग पाउडर से भी biscuit बन जाएंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कूटी हुई इलायची। इलायची की जगह आप कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, वनीला या पाइनएप्पल, लेकिन इलायची के biscuit ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब हम इसको एक चम्मच से बहुत हल्के हल्के हाथ से मिक्स कर देंगे आटे को घी में। आपको बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से इसको फोल्ड करते हुए मिक्स करना है। हमें इसमें बिल्कुल पानी या दूध कुछ भी यूज़ नहीं करना है। Biscuit तभी एकदम बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे। तो इसका एक डो तैयार हो गया है। अगर आपको लगे कि आपका डो बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया है तो आप इसमें बस एक दो चम्मच दूध डाल सकते हैं, पानी नहीं डालना है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। तो हमने इसको 10 मिनट फ्रीज में रख दिया था, ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसको एक बार और मिक्स कर लेंगे। तो अब biscuit बनाने के लिए हमारा डो बिल्कुल तैयार है। अब हम इसकी बहुत छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। जितने भी हम बॉल्स बनाएंगे वो साइज़ में दुगने से भी थोड़ी ज़्यादा होगी, इसलिए आपको छोटे-छोटे बॉल्स बनानी है। और इन बॉल्स को हम एक बेकिंग ट्रे पे रखते जाएंगे। अगर आप इनको कढ़ाई में बना रहे हैं तो आपको जिस पे भी बर्तन में बना है उस पर अच्छे से बटर पेपर या एल्यूमिनियम कॉयल लगाना है। लेकिन अगर आप अवन में बना रहे हैं तो बेकिंग ट्रे में कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्ट ही बेकिंग ट्रे पे डाल सकते हैं। तो हम छोटी-छोटी बॉल्स बना के बेकिंग ट्रे पे रख देंगे और इसके ऊपर हम बहुत थोड़े-थोड़े कटे हुए ड्राई ड्राई फ्रूट्स को लगा देंगे। जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप इस पर लगा सकते हैं या फिर इसको स्किप भी कर सकते हैं।
तो हमारे biscuit बेक होने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसको अवन या फिर कढ़ाई में दोनों तरीके से बना सकते हैं। कढ़ाई में भी बहुत आराम से बन जाते हैं। आपको कढ़ाई को 10 मिनट के लिए पहले गर्म करना है, उसके ऊपर एक कटोरी रखनी है और उस कटोरी के ऊपर एक प्लेट में biscuit डाल के रख देना है और उसको 15 मिनट के लिए बेक करना है। अगर आप ओ टी जी अवन में बना रहे हैं, आप तो प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पे इसको 10 से 15 मिनट के बीच में बेक करना है। ये 10 मिनट के बाद अच्छे से बेक हो जाते हैं। तो हमने इसको अवन में डाल दिया है। अवन में डाले इसको 4-5 मिनट हो चुके हैं और ये ऑलरेडी अपने साइज़ से दुगने हो चुके हैं। हम इसको 15 मिनट के लिए बेक करेंगे। तो 15 मिनट हो चुके हैं, हम हमारे biscuit निकाल के चेक कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, बहुत अच्छे गोल्डन हो चुके हैं। आपको 12 से 13 मिनट में ही अवन को बंद कर देना है, उससे ज़्यादा इसको नहीं पकाना। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसलिए आपको इनको बिल्कुल नहीं छेड़ना है, इनको 10 मिनट के लिए ठंडा करना है और उसके बाद हम इनको ट्राई करेंगे। तो हमारे बिल्कुल सिंपल से बेकरी जैसे biscuit तैयार है। मैं आपको एक तोड़ के दिखाता हूँ ये अंदर से कितने सॉफ्ट है। आपको इनको टेस्ट करके बिलीव ही नहीं होगा कि आपने घर पे बेकरी से कहीं ज़्यादा अच्छे biscuit बनाए। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना, बिल्कुल परफेक्ट biscuit बनेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार ये biscuit ज़रूर ट्राई करें।